जोहार, नमस्कार। हम भारत के संविधान को पढ़ते हैं तो समझते नहीं हैं और या तो पढ़ते नहीं हैं। भारत का संविधान जब बना और आज़ादी का आंदोलन जो था, इन दोनों में लैंगिक समानता की बात की गई है। समानता का मतलब कि स्त्री और पुरुष के बीच भी समानता हो और तमाम सारे राइट्स जो पुरुषों को हैं वही राइट्स महिलाओं को भी हैं। हमारी जो पढ़ाई लिखाई है उस पढ़ाई लिखाई में किताबों को पढ़ना और पढ़ करके जा कर के एग्ज़ाम दे के चले आना, समझने से उसका कोई मतलब बहुत ज़्यादा नहीं रह गया है, इसलिए हम इस चीज़ों को समझते नहीं हैं। दूसरे की हमारी समाज की बनावट और बुनावट कुछ इस ढंग से है कि स्त्री हमेशा से दोयम दर्जे की मानी गई है और दोयम दर्जे की स्थिति में रहती है, कम्युनिटी चाहे जो भी हो, उसकी वजह से बहुत सारी परेशानियां होती हैं। झारखंड के संदर्भ में अगर देखें तो झारखंड में इकोनॉमी की रीढ़ अगर कहीं है तो महिलाएं हैं, लेकिन संपत्ति पर अधिकार नहीं है। लेकिन सबसे ज़्यादा डायन हत्या उनके साथ हो रहा है। पिछले दस सालों से इतने ज़्यादा रेप्स हो रहे हैं, अकल्पनीय है कि झारखंड में भी ऐसा हो सकता है, असंभव। कोई तेजाब फेंक दे रहा है, कोई रेप कर दे रहा है। इन तमाम सिचुएशन को देखते हुए आजीविका मिशन को लगा कि जब तक हम यह काम नहीं करते हैं कि हम जहाँ काम कर रहे हैं, जिन इलाकों में बड़ी संख्या में महिलाएं हमारे साथ जुड़ी हुई हैं, उनके साथ बड़ी संख्या में उनका परिवार जुड़ा हुआ है, उनके बीच लैंगिक समानता की बात करें और उनको नए सिरे से जगाएं कि ये डाइन क्या होता है, भूत क्या होता है, होता है कि नहीं होता है, ओझा गुनी के चक्कर में पढ़े नहीं पढ़े, क्या है नहीं है। तो एक नई पहल, नई चेतना की शुरू की गई है। ये क्या है, हमारे साथ एक्सपर्ट्स हैं जो इस काम को कर करा रहे हैं, फैसिलिटेट कर रहे हैं, और वो लोग जो सीधे इस काम से जुड़ी हुई हैं, ये दोनों हैं आज हमारे साथ और दोनों आपसे मुखातिब होंगे, आपको अपनी बात बताएंगे। पहले परिचय करा दें, हमारे साथ हैं मीनाक्षी प्रकाश जो आजीविका मिशन में स्टेट रिसोर्स पर्सन है जेंडर कम्युनिटी के मामले में। दूसरी हैं पूर्णिमा मुखर्जी जी जो स्टेट प्रोग्राम मैनेजर हैं, और फिर हैं ललिता देवी जी जो समुदाय से आती हैं और महिलाओं के साथ लगातार उनको न्याय दिलाने का काम कर रही हैं।
नमस्कार।
हमारे साथ हैं प्रदान से जुड़े हुए मनोज किंडो जी जो यहाँ पर टेक्निकल सपोर्ट दे रहे हैं। आ, इन सब के साथ हमारे साथ ऑडियंस में बहुत सारी महिलाएं हैं जो इन कामों में लगी हुई हैं। आप सबको जोहार, सबको नमस्कार।
मनोज जी, मैं आप ही से आरंभ करता हूँ, या बेहतर होगा कि हम पूर्णिमा जी से आरंभ करें। पूर्णिमा जी, ये बताइए कि क्यों लगा ऐसा कि आजीविका मिशन में आप तो कह रही हैं रोटी दाल की व्यवस्था करने गई हैं आप, आजीविका मिशन रोटी दाल की व्यवस्था है, सब्जी के लिए आपस में ग्रुप बनाओ तो उसके लिए पैसा चाहिए तो ये कर लो, शादी करनी है तो ये कर लो, ऐसे चुका दो वैसे चुका दो। ये आइडिया कैसे आया कि इनके बीच भी ये सबसे महत्वपूर्ण काम ये है कि उनके समानता के और उनका जो एक्सप्लॉयटेशन हो रहा है उसके खिलाफ खड़ा किया जाए?
ये आइडिया आप ऐसा है कि पूरे भारतवर्ष में जब आजीविका मिशन शुरू हुआ तो शुरुआत में सबसे पहले महिलाओं को मोबिलाइज़ किया गया और उनका ग्रुप बनाया गया, समूह बनाया गया और फिर समूह को ग्राम स्तर पर, संकुल स्तर पर फेडरेट भी किया गया।
जी।
और सेकंड स्टेप में क्या किया गया कि सभी को फाइनेंशियल इंक्लूजन के तहत आ, कुछ तो राशि सीधे revolving fund, community investment fund बोल करके दिया गया ग्रुप को और फिर बैंक से लिंकेज कराया गया। थर्ड स्टेप में लाइवलीहुड शुरू किया गया। परंतु ये चीज़ को देखा गया कि आप लाइवलीहुड करते हैं, महिलाएँ अगर लोन ले करके भी जा रही हैं घर में और घर में दुकान लग रहा है, घर में परिसंपत्ति बन रहा है, घर में खेत अगर बंधक है तो छूटा रहा है, लेकिन महिलाओं के साथ जो हिंसा हो रही है वो कम नहीं हो रही है। और कोविड के समय में देखा गया कि हिंसा, घरेलू हिंसा बहुत ज़्यादा बढ़ गया और कोई एक ऐसा स्टेप नहीं निकल रहा है जिससे महिलाओं का, जैसे आपने शुरू में ही कहा था कि संपत्ति पर अधिकार नहीं है, ज़मीन पर अधिकार नहीं है, तो हम लोग अगर महिलाओं को इतना मोबिलाइज कर भी रहे हैं तो उनको कोई अधिकार नहीं दिला पा रहे हैं कि जो जिनको वो कह सकें कि या उनके साथ हिंसा को हम लोग कम नहीं कर पा रहे हैं। तो ये जो भारत पूरे भारतवर्ष में लगभग आठ करोड़ महिलाएँ, आठ करोड़ महिलाएँ जुड़ गई हैं समूह से, तो देखा गया कि नहीं, अब एक समय आ गया है जब महिलाओं को जागरूक किया जाए, उनको हिंसा से बचाया जाए। महिलाएं अब जस्टिस की बात करें, न्याय की बात करें कि उनका क्या हक और अधिकार है। तो ये सोचते हुए भारत सरकार के जो मिनिस्ट्री ऑफ रूरल डेवलपमेंट है उसने निर्णय लिया कि एनआरएलएम को ही फोकस करते हुए एक नेशनल लेवल का कैंपेन चलाया जाए, जेंडर कैंपेन, और ये कैंपेन प्रत्येक वर्ष चलाई जाए और हर वर्ष अलग-अलग थीम हो और उसका उद्देश्य वही है कि लैंगिक असमानता को कैसे कम करेंगे। तो इस साल और इसका चयन भी किया गया कि ये 25 नवंबर से स्टार्ट होगा और 23 दिसंबर को ख़त्म होगा। 25 नवंबर जो है वो महिला हिंसा उन्मूलन के लिए अंतर्राष्ट्रीय दिवस है, तो ये उस दिन को माना, इस दिन को शुरू किया गया इस कैंपेन को। और जो पहली बार ये किया गया तो इसका जो सब्जेक्ट में जो चर्चा करने के लिए विषय दिया गया उसमें ये चीज़ दिया गया कि अ, महिलाएँ पहले तो पहचानें कि हिंसा उन पर हो रही है, क्योंकि महिलाओं के साथ ऐसा होता है कि हिंसा को वो अपना भाग्य मान चुकी हैं। उनको लगता है कि ये मेरे जीवन का हिस्सा है, ये तो कोई कोई हिंसा क्या वो मतलब लाइफ का एक पार्ट है, तो महिलाएँ उसको ऐसे ही लेती हैं। तो ये हुआ कि
सर्वे रिपोर्ट भी यही है। हाल में जो सर्वे रिपोर्ट आई है वो बोलती है ठीक है, वो खिलाता है ना भाई, तो मारता है तो क्या दिक्कत है, वो हिंसा है नहीं।
हाँ, तो ये चीज़ है कि महिलाएँ इस चीज़ को समझें कि नहीं, जब वो एडल्ट हैं, जब वो बड़ी हैं, मतलब मारपीट उनके साथ हिंसा नहीं की, की जानी चाहिए और उनका वो सम्मान का हानि होता है, उनका परिवार में स्थिति को कमज़ोर करता है और उनका मानसिक स्थिति, जैसे अब हम लोग इस पर भी पहचान की बात कर रहे हैं कि सिर्फ शारीरिक हिंसा ही हिंसा नहीं है, अगर आपके साथ मानसिक हिंसा हो रही है तो वो भी हिंसा है, भावनात्मक रूप से आपको चोट पहुंचाया जा रहा है तो वो भी हिंसा है, जो महिलाओं के पूरे व्यक्तित्व के विकास में बाधक होता है। तो अगर हम लोग महिलाओं का सशक्तिकरण की बात करते हैं तो भारत सरकार ने ये कैंपेन चलाने का निर्णय लिया कि नहीं, हमें जेंडर असमानता को दूर करना है और महिलाएँ समझें कि उनका पूरा पूर्ण व्यक्तित्व का विकास होना चाहिए।
ठीक है, मैं आपकी तरफ आता हूँ। किंडो जी, पुरुष के खिलाफ खड़े हो गए आप, और क्या है, आप क्या समझ करके प्रधान से यहाँ आए और आने पर जो इनपुट मिला, झारखंड में जो है महिलाओं को समानता बहुत मामलों में और एक तरह से माने महिलाओं को अधिकार बहुत सारे हैं संपत्ति पर छोड़ करके, बगैर उनके कहीं ऐसे भी दूसरे घर भी नहीं चल सकते हैं, घर नहीं चल सकते हैं। आप जो आए क्या आइडिया लेकर के आए और आपने यहाँ क्या देखा और आगे जुड़े रहने के लिए आपके पास क्या आइडिया है?
अ, मैं खुद भी झारखंड से हूँ और झारखंड से जब मैं पढ़ाई लिखाई करने के बाद में अ, मुझे ऐसा लगा कि शायद समाज में कुछ तो ऐसी गड़बड़ी है, जो असमानता है, जो अन्याय है, वो मुझसे देखा नहीं जाता था। और इसीलिए मुझे लगा कि शायद मुझे इस क्षेत्र में शायद काम करने की आवश्यकता है।
नहीं, आपकी संस्कृति है, आपके यहाँ जो नृत्य है, नृत्य एक तेज नहीं भागता, कोई प्रतिस्पर्धा नहीं है, सब साथ नृत्य करते हैं, सब साथ खाते हैं, सब साथ जीते हैं, है ना?
बिल्कुल। बिल्कुल। जी हाँ।
फिर भी कुछ चीज़ें हैं जो कि क्वेश्चन मार्क हैं।
बिल्कुल सर, मतलब आदिवासी संस्कृति में अगर देखें तो उसकी संस्कृति में ही बराबरी झलकने जैसा लगता है, लेकिन अगर हम उसमें अगर अंदर तक देखें तो शायद वो बराबरी बहुत नहीं है। जैसे अगर हम देखें तो महिलाओं को जो अधिकार, पूर्णिमा मैम भी जो बोल रही थी कि बराबरी का संपत्ति का अधिकार नहीं है, महिलाएँ विशेष करके जब शादी करके दूसरे घर में बिहाई जाती हैं तो उनको कहा भी जाता है कि वो बेची जा रही हैं, वो उनका शादी हो रहा है, लेकिन बोलते हैं कि साधारणतः लोग बोलते हैं किसके कहाँ बेचे, कहाँ बिकी, कहाँ पर शादी दिए हैं, वो अपने आप में खड़ा है।
वर्ड ही अपने आप में बहुत खतरनाक है।
इस प्रकार की जो शब्दावली है।
तीसरे उसके साथ जुड़ा हुआ है कि जैसे ही शरीर विकसित होने लगता है, लड़कियों को उठा लिया जाता है स्कूल से।
बिल्कुल।
संथाल परगना के इलाके में अगर आप चले जाइए तो सबसे ज़्यादा लड़कियों को सातवीं आठवीं से उठाना बंद कर दिए, उसके आगे नहीं जाएँगी। एक तो स्कूल सुरक्षा की गारंटी नहीं करते, सरकार सुरक्षा की गारंटी नहीं करती, यह भी एक कारण है, उसके प्रति भय है।
यस।
तीसरे की लड़की ज़्यादा पढ़ लिख लेगी तो फिर ज़्यादा पढ़ा लिखा लड़का चाहिए। तो ये जो दिमाग अभी बना हुआ है, हाँ, छोटा नागपुर में थोड़ा डिफरेंस है, छोटा नागपुर में थोड़ा सा संथाल परगना की तुलना में थोड़ा सा अंतर, जो हमारा अपना एक्सपीरियंस है उसके बारे में हम आपसे बात करें।
बिल्कुल सर।
जी।
अंतर तो है, लेकिन शायद अगर देखें सर तो अ, महिलाएँ विशेषकर देखें तो काम के लिए चाहे वो बॉम्बे, दिल्ली, मद्रास ये सब सब जाते हैं, जहाँ पे शायद उनका स्थिति और ही नाजुक हो जाती है और वे इस प्रकार के यौन शोषण और अत्याचार और ये सब चीज़ के माने झांसे में आ सकती हैं।
हाँ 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 सब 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 भयंकर हो जाता है।
तो हमको लगता है कि ऐसे जगह में महिलाओं के साथ में आदिवासी क्षेत्र में भी शायद काम करने की आवश्यकता है, जहाँ पे शायद बराबरी की बात या फिर न्याय की बात करना बहुत ही ज़रूरी है। और शायद इन चीज़ों को भारत सरकार ने और राज्य के सरकार ने भी बहुत अच्छे तरीके से शायद you know ये किया है, समझा है और इस पे काम करने के लिए पहल, नई चेतना की पहल की है।
आसान है क्या इनके बीच में काम करना लैंगिक समानता के बारे में? आपको आसान लगता है कि अभी भी लग रहा है कि नहीं, तो थोड़ी कठिनाई है, थोड़ा दूर है, जो बुनावट बुनावट है समाज की उसके हिसाब से?
मुश्किल तो समाज की बुनावट में अगर देखें तो मुश्किल तो है, लेकिन शायद असंभव नहीं है।
हम्म हम्म।
तो शायद इसी आशय और विश्वास के साथ ही पहल शुरू हुई है, जो बहुत ही काबिल तारीफ़ कदम है।
ललिता जी, ये आप थोड़ा बताइए कि आप कैसे जुड़ी और आपको क्यों लगा? बहुत लोगों की पिटाई होती है, उनके साथ हिंसा होती है, कोई खड़ा नहीं होता बचाने के लिए, सब बोले छोड़ो उसके घर का मामला, हम क्यों खड़े हों भाई, हमको क्या ले देना पड़ा है, दाल भात में मुसन चल्द कहे जाएंगे।
जी।
तो आपको क्यों लगा कि खड़ा होना चाहिए?
जी, इसमें जैसे पहले हम लोग तो एसएचजी में जुड़े। एसएचजी में जुड़ने के बाद हम लोगों को हर तरह सारी योजनाओं से जोड़ा गया, आजीविका से जोड़ा गया। लेकिन हम सभी महिलाएँ आजीविका से अपना हर चीज़ काम करने लगी, आय का स्रोत बढ़ने लगा, परंतु कहीं ना कहीं हम लोग का जो मान सम्मान है वो नहीं मिल पा रहा था। आज हम लोग आजीविका तो ले लेते थे, लेकिन मान सम्मान कहीं ना कहीं पुरुष को मिलता था और महिला को नहीं मिलती थी।
क्यों, कैसे ज़्यादा, इसको भी बताइए।
कि जहाँ पर आजीविका से संबंधित ऋण लेता है तो उसमें क्या पुरुष अपना हक बनाता था कि ये मेरा पत्नी है तो हम उसको ऋण ले लिए तो ये मेरे लिए लिए, इस तरह से उनका सोच लगता था।
अच्छा। हम्म।
तो आज हम लोग को अपना सोच भी हम लोग बदले हैं कि हम लोग को अपना मान सम्मान भी बढ़ाना है और उस आजीविका के क्षेत्र में अपना ही नाम देना है। तो पहला हम लोग झंडा तैयार कर दिए जो सामाजिक विकास के क्षेत्र में हम लोगों ने काम करना शुरू किया है और हर जगह जागरूक अभियान चला रहे हैं और जितने भी हिंसाओं, हिंसाएँ हो रही है उन पर अभी काम कर रहे हैं और अभी हम लोग कहीं ना कहीं हद तक अपना जो हक है उसको ले पा रहे हैं।
कुछ पॉइंट्स बताइए हिंसा जहां आप चिन्हित करती हैं कि ये हिंसा है।
जी।
जैसे अभी पूर्णिमा जी ने बताया, कुछ जगह बताया कि ये हिंसा है, थप्पड़ मारना ही सिर्फ हिंसा हिंसा नहीं है, घर से निकाल देना भी हिंसा है, है ना?
जी। जी जी।
उसके साथ तरेर करके बात करना भी हिंसा है, बात नहीं करना भी हिंसा है, है ना?
जी। जी।
तो आप जो पॉइंट आउट कर पाई हैं, किन चीज़ों को हिंसा आपने समझा अभी तक और उस पर आपने क्या-क्या काम किया है?
जैसे हमने बताया आजीविका से संबंधित कहीं ना कहीं महिला अभी जी, आर्थिक रूप से, और कहीं ना कहीं पुरुष जब काम करते हैं तो वो उनका जो पैसा रहता है उस पर भी उनका हक नहीं देते हैं।
नहीं, आपने आर्थिक रूप से मजबूत किया। हाँ।
तो आज कहीं ना कहीं महिला अपना पैसा का अधिकार समझ रही है और अपना जगह ले पा रही है। जो आर्थिक हिंसा से जूझ रही थी बहुत सारी ऐसी महिलाएं जो अभी कहीं ना कहीं वो लोग जैसे पुरुष है कि वो पैसा कमाती थी और लेके चल जाते उनके पति और नशा पान में उड़ा देते थे, तो उसके वजह से उनका जो मानसिक और शारीरिक रूप से वो हिंसा उनका होने लगता था।
हम्म।
तो आज वो उन पर भी हम लोगों ने काम किया है और कहीं ना कहीं दीदियों को इसके बारे में हम लोगों ने जागरूक किया है।
मीनाक्षी जी,
यस सर.
थोड़ा सा फैसिलिटेट करिए आप इनको।
सर ऐसा है कि ज, अ, जो आज ज़रूरत है, जो नई पहल चेतना या ये बदलाव का जो कैंपेन चल रहा है सामाजिक विकास के रूप में, तो ललिता जी जो कहना चाह रही हैं उसमें यही है कि सर कि जो आर्थिक रूप से तो ठीक है, एक पहलू है कि आर्थिक रूप से वो अपने पैसे को समझ रही है, ऋण मेरा है तो मेरा उस पर अधिकार होना है, अदरवाइज कि हम घर पे पैसा लाएं और उस पर मर्द बताएं कि हम ये कर रहे हैं और फिर हम उसके बारे में कुछ भी ना जानें, तो इससे तो बाहर हुआ ही गया है।
जी।
पर एक चीज़ और भी है इसमें जो अ, सामाजिक जागरूकता जो अभी लैंगिक असमानता के ये में हमारा जो कैंपेन चल रहा है, उसमें एक बहुत महत्वपूर्ण बात ये है कि हम अ, जैसे हम एक परिवार में महिला और पुरुष की जो जिम्मेदारी होती है और जो एक, जो उनका कार्य क्षेत्र होता है, उसमें मैं और मेरा कहीं नहीं आता, बल्कि हम से शुरू होता है और हमारे से शुरू होता है। तो हम और हमारा वाला जो ये चीज़ है उसमें कहीं ना कहीं पुरुष का जो अ, जो आ, आगे आने का, उसमें हर चीज़ में अपना अधिकार जमाने का, और कहीं ना कहीं महिलाएं उसको सहती चली गई, तो वो हो गया कि भाई ठीक है ये घर परिवार मेरा है लेकिन हमारा है। महिलाएं ऐसे सोचती हैं, पुरुष भी ऐसे ही सोचते हैं। और इसमें जो ललिता जी का कहना है कि जैसे अब घर पे हम कोई सामान लेकर आए, जैसे हमारी बहुत सारी योजनाओं में है कि भाई आप ऋण है या फिर कुछ खाने का सामान आ गया या कुछ कपड़े आ गए, पहले किसका आएगा बाद में किसका आएगा, इन सारी चीज़ों के छोटे छोटे डिसीजंस भी हैं। खाना खाना है तो पहले हम खा लेते हैं, मैं नहीं नहीं पहले मेरे पति खा लेंगे फिर हम खाएंगे, तो ऐसे छोटे छोटे डिसीजन, ऐसे बड़े बड़े डिसीजन कि हाँ एजुकेशन में हम कहाँ जाएँ क्या करें, काफ़ी चीज़ें हैं जिसको हम लोग यहाँ शायद उतना एलेबोरेट तो आप सब समझ रहे होंगे कि हम, मैं उस परिवार की पृष्ठभूमि से शुरू करके अगर हम समाज में चले गए हैं और सामाजिक जागरूकता के इस कैंपेन में हम शामिल भी हो गए हैं, राइट। लेकिन सबके मन में कहीं ना कहीं ये तो था कि इस चीज़ को हम भी कह पाते, इस चीज़ को पहले हम भी अपना डिसीज़न दे पाते और कहीं ये गाड़ी जो है वो हमारे वाले कॉन्सेप्ट पे चल पाती ना। लेकिन मैं और पति कहते नहीं ये मेरा है, मेरा अधिकार, अपना तुम्हारा तुम छोड़ दो, बाकी ऋण मैं देख लूँगा, ये ग्रोसरी शॉप तुमने खोल दिया अब रहने दो मैं चला लूँगा, अब ये तुम्हें आजीविका एक्सप्रेस योजना के तहत ये गाड़ी मिल गई है, रहने दीजिए, बाकी काम तुमको नहीं देखना है, गाड़ी में तेल है कि नहीं, गाड़ी कहाँ जाएगी उसकी जिम्मेदारी तुम्हारी नहीं है, तुमको सखी मंडल भेजा जा रहा है, तुम सिर्फ सखी मंडल जाओ, बाकी काम तुम्हारा नहीं है, देखो तुमको ऋण मिलता है कि नहीं। मतलब ये जो चीज़ें हैं ना वो डायरेक्शन होता था। और मुझे लगता है कि कहीं ना कहीं दीदी लोग यहाँ बैठी है जो इस बात से सहमत है कि ये डायरेक्शन उनको जो मिलता था घर पे, अभी इतना ऋण मिल गया ना, अगली बार तुम पचास हज़ार नहीं लेना, अभी एक एक लाख लेना। डिसीजन मेरा नहीं हो रहा था, वो डिसीजन मेरे पति का हो रहा था और हम उसमें चैनलाइज भी थे, हम हम चलायमान भी थे और हम खुश भी थे और हम किसी से कुछ कह भी नहीं रहे थे। लेकिन इस कैंपेन के आने के बाद और इस जागरूकता के प्रचार से ऐसा हो गया कि इस कैंपेन का सर थीम ही है कि हम सहेंगे नहीं कहेंगे। तो ये जो बातें बाहर आने लगी तो ये बहुत अच्छी लग अच्छा लग रहा है कि एक महीने का कैंपेन ग्रामीण विकास मंत्रालय के द्वारा आजीविका मिशन के माध्यम से हमारे चौबीसों जिलों में और सभी प्रखंडों में चल रहा है और महिलाएं बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं। सबसे बड़ी बात है कि अब अब की स्थिति ऐसी बन गई है कि महिलाएं सामने आके बता रही हैं कि दीदी मुझे ना ये चाहिए, दीदी मेरे साथ ये हुआ, दीदी हमको ऐसा महसूस हो रहा है। मतलब एक ऐसा माध्यम, एक ऐसी जागरूकता कि कहने के लिए हम अब आतुर हैं। और जैसा कि अभी आ, आ, बात हो रही थी कि जेंडर जस्टिस सेल भी है हमारा सोलह और वो खुलने लगा है, तो आप सर मैं बताऊं कि जैसे जैसे हम जागरूकता के प्रचार में लगते हैं तो चीज़ें बाहर आने लगती, बिकॉज लोगों को समझ में आने लगता है कि ये सही नहीं है। हम भी कह सकते हैं ना, हम भी उस गाड़ी के बारे में ये कह सकते हैं कि अच्छा आज चार किलोमीटर चला, परसों दस किलोमीटर, तो ठीक है ना, अभी इसमें इतना खर्चा हुआ। ये जिम्मेदारी हमारी नहीं, हम इसके बारे में अपना विचार व्यवहार और हम अपनी समझ भी तो उसमें बना सकते हैं ना। बिल्कुल अलूफ हो जाना सही नहीं है।
मनोज जी, झारखंड में दो तीसरा चुनाव हो चुका है पंचायत का। तो पंचायती राज चुनाव के बाद लगभग सत्तर परसेंट के आसपास महिला मुखिया पार्षद मिला करके ये अनुपात बदला। इस अनुपात बदलने से जिस लैंगिक समानता की हम लोग बात कर रहे हैं, आप प्रधान में काम कर रहे फिर यहाँ आके काम कर रहे हैं, उससे कहीं कोई फर्क दिखता है क्या? एक दूसरे उसके साथ जुड़ा हुआ है, कि डिसीजन मेकिंग में घर में क्या हो नहीं हो यह भी डिसीजन है, और पंचायत में या वार्ड कमिश्नर है तो वहाँ क्या हो नहीं हो कौन डिसीजन लेगा। आमतौर पर एमपी हो जाते थे, पति एमपी हो जाते थे, कौन है तो एमपी साहब हैं। बहुत बार हम कोई गए ट्रेनिंग वगैरह में तो पूछे भाई कहाँ के एमपी हैं, अरे मुखिया पति हैं, है ना। <laughs> तो ये फ़र्क जो है आपने क्या नोट किया और क्या लगता है कि आगे इन चीज़ों को जहाँ लैंगिक हिंसा, हिंसा या समानता की बात है रोकने की कैसे कर सकते हैं?
बिल्कुल, पंचायत चुनाव के बाद में चूँकि आरक्षण, महिला आरक्षण के चलते 50 प्रतिशत सीट में महिलाएं जीत के ज़रूर आ रही हैं, लेकिन शायद हम जो बोलते हैं ना कि एक मानसिकता है कि पुरुष प्रधान समाज में शायद हो सकता है कि महिला ही उस सीट पे बैठी है, लेकिन शायद शासन का डोर तो कहीं ना कहीं पुरुष के हाथ में ही है। तो इसीलिए वो जो मुखिया पति का भी जो पूरा टर्म यहाँ पे आया है, तो इससे नंबर बढ़े हैं, लेकिन शायद अभी भी महिलाओं का से उस प्रकार से नहीं है और एक शायद लंबा लंबी सफ़र तय करने की आवश्यकता है। और हमको लगता है कि जब तक वो मानसिकता में बदलाव नहीं आएगा, जब तक वो पेट्रियार्कल थॉट में कुछ चेंज नहीं होंगे, तब तक शायद उस प्रकार की बराबरी की परिकल्पना हम शायद नहीं कर पाएंगे। तो हमको लगता है कि अभी भी शायद एक लंबा सफ़र तय करने की आवश्यकता है।
ललिता जी, जो मुखिया जी जीत करके आई हैं, वार्ड कमिश्नर जीत के आई हैं, तो आप जहाँ गुमला में काम करती हैं टटई टांगर में, वहाँ पर क्या स्थिति है? मुखिया जी अपने डिसीजन लेती हैं, वार्ड कमिश्नर अपने डिसीजन लेती हैं, या पति के भरोसे हैं? और लगता है कि इसमें आने वाले दिनों में कुछ चेंज हो सकता है?
जी, ऐसे है हमारे यहाँ पंचायत में भी यही स्थिति है, जहाँ कभी भी पेपर पे हम लोग भी देखते हैं तो वहाँ पर लिखा जाता है पति मुखिया का पति, इस तरह से लिखा होता है। और और कभी ना कभी हम लोग उनको टोकते भी कि ऐसा क्यों लिखा जाता है, लेकिन अ, कहीं ना कहीं हम लोग अप, अपने आप को कमज़ोर महसूस कर देते हैं कि उस जगह हम बोल पाएंगे या नहीं, या कर पाएंगे कि नहीं। तो उस जगह और अपना जो पति है, जो अपना पावर दिखाने के लिए कहीं ना कहीं अपने आप को उसके सामने खड़ा करना चाहता है। तो यही सोच को हम लोग को बदलना है। और शायद हम लोग जो संगठन है यही चीज़ समझाते हैं कि आज आप मुखिया खड़े हैं, आप अगर किसी के सामने बोलने लगेगी तो शायद आपका पति आपके पीछे खड़ा रहेगा। तो आज कहीं ना कहीं हम लोगों ने संगठन से सभी दीदियों को तो नहीं, एक या दो वार्ड हो गए या मुखिया हो गए, उनको समझाने में हम लोगों ने सफलता हासिल की है।
चलिए, बहुत बढ़िया, इसके लिए बहुत बहुत बधाई। मुखिया तो ठीक है मुखियाइन मुखिया को समझा सकती हैं, लेकिन मुखिया जी उसका नाम नहीं लिखने देंगे, मुखियाइन को नाम नहीं लिखने देंगे अपना।
जी, जी। जी, वो वो उस उसी बात पे हम लोगों ने अ, बदलाव किया है।
ये जो फ़र्क है।
और जहाँ तक है किसी अगर कोई केस हो गया, मामला हो गया तो उस जगह उनका पति जाता था। तो हम लोगों का संगठन जो था वो अ, उनके आने से पहले ही हम लोगों ने ये तय कर लिया कि उस जगह केवल आपकी पत्नी आ सकती है, आप नहीं आ सकते हैं।
मुखिया आ सकती हैं, पत्नी नहीं,
हाँ,
हम्म।
मुखिया आ सकते हैं।
ये चीज़ हम लोगों ने शुरुआत किया
मुखिया।
पत्नी तो घर में है ना, घर में
है। हाँ
हम्म।
है, ये बढ़िया है।
अ, किया है और अभी अ, वो कहीं न कहीं दूर पे खड़े रहते हैं और मतलब।
चलिए एक बार ललिता जी के नाम पर ताली बजा दीजिए आप लोग भाई, बहुत बड़ा काम किए हैं ललिता जी, है ना। पूर्णिमा जी अपने देश में जहाँ हम हैं, अपने झारखंड में, चाहे आदिवासी समाज हो या गैर आदिवासी समाज हो, यहाँ सब जगह दुर्गा, सरस्वती और लक्ष्मी एक ज्ञान, एक शक्ति और एक धन की देवी हैं, लेकिन वो घर घर में ही है। ये बाहर जो निकलने की कोशिश हो रही है, इस पहल में किन लोगों का साथ मिल रहा है और कौन लोग खड़े हैं आपके खिलाफ कि आप ये क्या कर रही हैं?
इस पहल में अभी जो सबसे बड़ा चीज़ हुआ है कि अभी तक आप देखेंगे कि गवर्नमेंट के जितना स्कीम्स रहता था, कभी इस तरीके से महिलाओं को हिंसा के विरुद्ध आगे बढ़ने के लिए कभी प्रेरित करने वाला कोई प्रोग्राम नहीं था। आप ठीक बोल रहे थे कि लाइवलीहुड, रोटी दाल पानी का इंतज़ाम कैसे होगा, उसके लिए योजनाएँ बनती थी। और पर कन्या दान योजना होता था कि कन्यादान स्कीम आता था। पर अभी जो स्कीम सब जब आने लगे कि लड़कियों को आपको पढ़ाना है, लड़कियों को बचाना है, और अब कैंपेन हर साल चलाना है कि महिलाओं को जागरूक करें कि वो डिसीज़न मेकर बने। सबसे बड़ा चीज़ होता है कि आप जब डिसीज़न नहीं लेते हैं तो आप फिर जो असली सत्ता उसी के हाथ में होती है जो निर्णय लेता है। अगर परिवार में भी महिलाएं, ऐसा नहीं है कि महिलाएं निर्णय लें पुरुष नहीं लें, लेकिन परिवार ऐसे दोनों मिल करके लें।
दोनों मिल के ले।
अगर वो एक तरफा निर्णय हो रहा है तो महिलाएं एक तरीके से, जैसा आपने कहा कि दोयम दर्जा का ही नागरिक है। और अभी सहयोग काफ़ी मिल रहा है, अभी समाज में एक बदलाव आया है। आप देखेंगे कि एडवर्टीज़मेंट वगैरह सब में एक चेंज आ रहा है, जहाँ पर पुरुष अपना रोल को बदल रहे हैं। गांव में शायद अभी पूरी तरीके से नहीं बदले हैं, शहरों में ये बदलाव शुरू हो गया है। तो अब हम लोग गांव में दीदियों को जब आंदोलन कर रहे हैं, और इस बार का कैंपेन में जो कि गवर्नमेंट डिज़ाइंड है, लेकिन उसमें कहा गया है कि पुरुषों को शामिल कीजिए, लड़कों को शामिल कीजिए, लड़कियों को शामिल कीजिए। और अभी जो हम लोग कैंपेन चला रहे हैं, हम लोग देख रहे हैं कि हमारे थाना प्रभारी, हमारे प्रखंड विकास पदाधिकारी, सभी सरकारी पदाधिकारी आ रहे हैं, रैली वगैरह में सपोर्ट कर रहे हैं।
और स्कूलों में जब जाते हैं तो वहाँ के जो शिक्षक हों, शिक्षिका हों, बच्चे बच्चियों के साथ लैंगिक हिंसा भेदभाव पर बात करने का आपको पूरा मंच देते हैं। वहाँ पर पूरा आपको।
हाँ मीनाक्षी जी, चार चीज़ें हैं जो स्टेक होल्डर हो सकते हैं आपके पूरे प्रोग्राम के। वो एक है पंचायती राज संस्था, दूसरा है स्कूल्स जो वहाँ पर है, और तीसरा ग्राम सभा।
यस सर. हम्म हम्म
ये चीज़ें जो है अगर इनके साथ जुड़े, अस्पताल भी जुड़ा हुआ है, जैसे कि पूर्णिमा जी ने बताया कि बीडीओ आ रहे हैं, दरोगा जी आ रहे हैं।
बिल्कुल। Yes sir.
एक होता है कि आ रहे हैं सिर्फ एक प्रोग्राम में शामिल होने के लिए कि चीज़ें बदल रही हैं।
राइट। हाँ हाँ।
तो ये अगर चार जो स्टॉक होल्डर हैं इनको अगर जोड़ते हैं तो हमको लगता है चीज़ों के बदलने में गुणात्मक फ़र्क दिखेगा। आपको क्या लगता है, कैसे जोड़ पा रही हैं आप लोग कि नहीं जोड़ पा रही हैं?
बिल्कुल। सर आप बिल्कुल सही कह रहे हैं कि अ, आना कैंपेन में भाग लेना एक बात होती है, पर उसको पूरी शिद्दत से निभाना और उसको आगे ले जाना एक बहुत बड़ी बदलाव की ओर आपको इंगित करती है। जहाँ तक आपने सर कहा कि पंचायत हो या ग्राम सभा हो या फिर हमारे शिक्षा के क्षेत्र में लोग हो या स्वास्थ्य के क्षेत्र में लोग हों, तो सर ये है कि हम लोग बेसिकली सामाजिक विकास अपने आप में एक मुख्य धारा का कार्यक्रम होता है और इस कार्यक्रम में आप जब हम इस तरह के अभियान को जोड़ते हैं, लैंगिक असमानता हो या फिर हम डायन प्रथा की बात करते हो या फिर हम हिंसा में अलग अलग तरह की हिंसा, मतलब जो भी हम इसमें ले करके आ रहे हैं, जो इससे कहीं ना कहीं जुड़ा हुआ है, उसमें हर परिप्रेक्ष्य में सर इन सबको मेन स्ट्रीम करने के लिए इन सब के साथ एक अभिसरण के, के माध्यम से हम लोग जुड़े हुए हैं। और सर इसमें हमारे स्टेट में जेंडर कोर कमेटी तो स्टेट लेवल पर है ही, प्लस डिस्ट्रिक्ट लेवल पर भी इसको हम लोग लेकर के जा रहे हैं, जिसमें कि स्टेक होल्डर्स में सर ये सारे विभागीय पदाधिकारी और उनके सारे लोग भी शामिल हैं, जिनके सहयोग से हम लोग आगे इस कैंपेन को जब हम ले, अभी हम एक महीने के कैंपेन पे हैं, लेकिन आगे जैसे पूर्णिमा जी बता रही थी कि ये हर साल का हमारा एजेंडा है कि हम लोग इस कैंपेन पे जाएं। सर कैंपेन या अभियान करना आप अच्छे से जानते हैं कि जागरूकता के लिए सिर्फ एक बार नॉक करने की ज़रूरत नहीं होती, इसे लिए बार बार नॉक करने की ज़रूरत होती है। हम सोते हैं, जागते हैं, फिर उठते हैं और फिर चलते हैं, फिर हम थकते हैं, रुकते हैं, फिर चलते हैं। शायद एक बार हमारा मन ना करे कि हम कुछ कहेंगे, लेकिन दूसरी बार, तीसरी बार, चौथी बार में हम कहेंगे नहीं नहीं सब कह रहे हैं, हम भी कहेंगे। तो अभी जो सिचुएशन है सर, अभी आपने एक वातावरण निर्मित कर दिया है कि भाई आप भी आगे आए, अपनी बातों को बताएं, आप भी अपने आप को एक सम्मान के रूप में देखें, बिकॉज हर व्यक्ति विशेष काफ़ी खास होता है और ये इस इसका आपको पूरा का पूरा सम्मान मान, चाहे घर हो, बाहर हो, समाज हो, उसके आप हकदार भी हैं। तो सर हमारी सरकार और हमारी जो अभिसरण में जो बाकी लोग जुड़ रहे हैं वो हर चीज़ को कैटर करेंगे ताकि हम आगे आने वाले समय में जैसे हम ये कह रहे हैं कि जेंडर का ये शब्द अपने आप में काफ़ी भेद ले जाता है कि जेंडर कहने से सिर्फ महिलाएं आ जाती हैं कि सिर्फ पुरुष आ जाते हैं कि सिर्फ ट्रांसजेंडर आ जाते हैं। मेरा मानना है सर कि जेंडर कहने से आप वो परिप्रेक्ष्य हमारा वाले सेक्शन में देखते हैं, जहाँ पुरुषों के साथ साथ महिलाएं भी, अभी माना कि पुरुषों का दायरा थोड़ा बढ़ा हुआ है, लेकिन महिलाओं का दायरा भी अब कम नहीं दिख रहा है, बिकॉज़ उनमें वो जोश, वो सशक्तिकरण और वो संगठन के आने के बाद, आजीविका मिशन से जुड़ने के बाद जो एम्पावरमेंट इनमें देखा जा रहा है, आगे वाले आने वाले समय में सर ये अपने आप में काफ़ी बड़ा बदलाव लेकर आ जाएंगे। तो आप
इसमें इसमें एक चीज़ हम जोड़ना चाहेंगे कि जैसा आपने कहा, अभी दस विभागों को पत्र लिखा गया,
कुछ कह रहे हैं? हाँ। हम्म।
हाँ, राइट,
वो दिल्ली से भी गया, यानी कि दिल्ली में एमओआरडी ने मिनिस्ट्री ऑफ पंचायती राज, स्कूली शिक्षा विभाग, हेल्थ विभाग, वेलफेयर डिपार्टमेंट, ये सभी को उन्होंने पत्र लिखा और वहाँ से हमारे चीफ सेक्रेटरी को भी पत्र आया है कि इन सभी विभागों को आपको जोड़ना है।
हम्म। कन्वर्जन है।
बिल्कुल।
इवन इन सभी विभागों को जेंडर से संबंधित कार्यक्रम भी करने हैं। इस बार हम लोग जब पहल कर रहे हैं तो शायद उतना मोटिवेट नहीं हो पाए, लेकिन हमारा स्टेट लेवल कोऑर्डिनेशन कमेटी बन गया है जिसमें सभी विभाग के लोग हैं। डालसा को प्रमुखता दी गई है, झालसा को, कि ताकि लीगल एस्पेक्ट, चूँकि बहुत सारे जो वो
हम्म। मदद करें वो।
नहीं, और सर जैसे हमारे यहाँ जेंडर जस्टिस सेंटर है सोलह जो अभी खुले हैं रिसेंटली, उसमें भी डालसा और झालसा का ये काफ़ी अच्छा रोल है ताकि उनके जो ऑफिसर्स हैं उसमें रहें, क्योंकि हमारी दीदियाँ अगर फैसिलिटेट कर रही हैं तो लीगली उनको जो अटैचमेंट और जो सपोर्ट मिलना है समय पर और तुरंत, ताकि लोग उस तरीके से उसका लाभ ले पाएँ।
वो मदद करें।
तो ये बहुत अच्छा फोरम
बिल्कुल।
और इवन होम डिपार्टमेंट को भी लेटर लिखा गया है कि
भी बनते जा रहा है।
हम्म।
आपको भी इसका पार्ट होना है, क्योंकि थाना के बगैर अगर हिंसा की बात करते हैं और थाना का अगर सपोर्ट नहीं होता है तो हम लोग उसको काफ़ी हद तक नहीं सुलझा सकते हैं।
अब एक राउंड चलते हैं इनकी तरफ, इनसे बात करते हैं, फिर वहाँ से कुछ निकलता है तो। हाथ उठाइए, कौन बोलना चाहेंगे? हाँ दीजिए इनको, ले लीजिए माइक ले लीजिए।
आ, हेलो।
हाँ बोलिए।
हाँ, मेरा नाम है काजल किरण, मैं रांची जिला से हूँ, प्रखंड बुढ़मू है और उमेडंडा सी एल एफ से हूँ। और मैं अभी जेंडर सी आर पी के रूप पर अभी अपने क्षेत्र पर कार्यरत हूँ। अभी हम लोग का क्षेत्र में जहाँ जहाँ क्षेत्र पर काम कर रहे हैं वहाँ ज़्यादातर हम लोग को अभी देखने को मिल रहा है कि घरेलू हिंसा सबसे ज़्यादा, घरेलू हिंसा में सबसे ज़्यादा होता है कि लोग नशा करके आके तरह तरह का दीदी लोगों के साथ मारपीट और होता है। तो अगर लड़की पैदा होने पर अगर एक दीदी तो दूसरी शादी भी कर लेता है कि तुम लड़की पैदा कर रही हो, नहीं अब दूसरा करना है, वैसा भी हम लोग को देखने को मिल रहा है, केसेस आ रहा है। जब से हम लोग का ये C L F, C L F V O S G के माध्यम से हम लोग एक बदलाव मंच की जो गठन किए हैं, जिसमें पहले तो उतना नहीं केस आता था सर, लेकिन अभी केस आना चालू किया हुआ है।
जैसे हम लोग एसएचजी में जाकर सीएलएफ के दीदी लोग को, वीओ के दीदी लोग, सैक मेंबर लोग के द्वारा, बदलाव दीदी लोग के द्वारा, सभी के द्वारा हम लोग जब बातचीत को रखते हैं, आपस में बात हिंसा के बारे में जब बतलाते हैं तो पहले दीदी लोग अपना हिंसा को बताते नहीं थी कि मेरे साथ ऐसा होता है, वैसा होता है। लेकिन अभी जब हम लोग जागरूकता अभियान अभी जैसे रंगोली के माध्यम से, रैली के माध्यम से, जेंडर जेंडर लिंग आधारित जो विरुद्ध अभियान चला रहे हैं हम लोग, उस पर अभी जगह जगह पे हम लोग रैली के द्वारा रंगोली बनाकर कैंडल मार्च करके।
और कोई? दीजिए, वहाँ दीजिए उनको।
हम पलामू जिला से हैं। मेरा नाम फूल कुमारी देवी है, चैनपुर ब्लॉक, सलतुआ सी अभी हम महिला हिंसा पर काम कर रहे हैं। जैसे कि गए अपना क्षेत्र में, वहाँ बदलाव दीदी और बदलाव मंच बताए। एक दीदी का केस मिला था, जो दीदी का पंद्रह साल से घर से निकाला गया था, घरेलू हिंसा करके। उसका पति दूसरे शादी करके और वो रांची में रह रहे थे, उनको दूसरा जगह ऐसे ही गाँव घर में कुदा दिया गया था। वो अपना बनी किसी तरह करके अपन जीवन पालन पोषण कर रही थी। वो बदलाव दीदी के माध्यम से जानकारी हुआ तो बदलाव दीदी और बदलाव मंच से एक दीदी ने मिलकर और हम लोग महिला थाना ले गए। और उसका पहले तो गाँव में उसका बैठक किए थे, लेकिन गाँव से सुलझाया नहीं गया, तो फिर महिला थाना में केस हुआ, तो उसका महिला थाना में बुलाहट हुआ, नोटिस हुआ, तो उसका पति ने आए तो वहाँ से वो ये ले लिए कि हम लोग गाँव में एक मीटिंग कर लेंगे, इसका बाद थाना आएँगे। तो गाँव में निर्णय लिया तो उसका पत्नी का महीना में उसका अकाउंट में एक हज़ार मैथिली दिया देने का किए और सात एकड़ ज़मीन उसके नाम पर दिया गया और वो दीदी वो अच्छा से अभी रह रही हैं और वो अपना घर, उसका एक घर मिला।
चलिए।
बहुत बढ़िया।
दीजिए, दूसरे को दीजिए, दीजिए, पीछे में दीजिए, पीछे में, हाँ चलिए, बोलिए, बोलिए, आप बोलिए, आप बोलिए।
जैसा कि अभी भैया बोल रहे थे कि बदलाव मंच जो हम लोग का है, उसमें जो गांव में जो पांच संस्थान है ना सरकार के, वो एक साथ अभी आ रहे हैं। वो एक साथ जो आ रहे हैं ना, तो उससे बहुत बड़ा बदलाव दिख रहा है। जैसे कि अभी मुखिया पति, हमेशा तो पति ही आते थे ग्राम सभा में, लेकिन बदलाव मंच में हम लोग दीदी लोग का होता है तो वहाँ मुखिया आ जाती हैं, जो मुखिया दीदी हैं। पति का वहीं वहाँ कोई रोल नहीं होता है।
बदलाव मंच में। पति आते भी नहीं हैं अब तो।
मतलब मुखिया दीदी को पता चल गया कि हम ही को जाना है, पति को नहीं भेजना है।
हम ही को जाना है और वो घर से निकली, वो घर से निकली।
हाँ, वेरी गुड, बहुत अच्छा।
अभी मुखिया ही आ रही हैं। बदलाव मंच का सबसे अहम रोल जो हमको लगा कि मुखिया आ रही हैं और वहाँ पर जो जैसे ये दीदी बदलाव मंच का जो ये एक केस था, उस तरह का केस, घरेलू हिंसा का केस, नशा पान का केस, छोटी छोटी हिंसा जो गांव में होती है वो सॉल्व हो रहा है बदलाव मंच के द्वारा।
चलिए, बहुत बढ़िया।
दूसरा दूसरा जो था कि अभी मतलब बाल विवाह, हमारा गोड्डा, गोड्डा से हम आते हैं, वहाँ बाल विवाह बहुत ज़्यादा है, तो वो भी हम लोग बदलाव मंच में डिस्कस करते हैं।
बहुत बढ़िया।
और हमारे गांव में, हम एक छोटे से गांव से आते हैं, गोड्डा सदर ब्लॉक से, बैसाड़ी से, मेरे गांव में अभी एक साल से एक भी बाल विवाह नहीं हुआ है।
चलिए बढ़िया जी।
जी, मैं गोड्डा जिला से, प्रखंड ठाकुरगंगटी से। तो अभी जो ये कैंपिंग जो चल रहा है तो मुझे बहुत ही इसमें
अच्छा, आप लोग जो बोल रहे हैं ना, हम देखने आएंगे, गलत मत बोलिएगा। चलिए।
तो अभी जो पहले जो बहुत जागरूक कर रहे थे हम अपने फील्ड में, लेकिन कुछ कुछ बदलाव आया था।
हम्म हम्म
लेकिन जब से हम रैली निकालना चालू किए ये कैंपिंग के द्वारा, दीदी के पास बहुत बार मिले हम, लेकिन वो दीदी हमसे कभी नहीं खुलकर बोली। जब ये कैंपिंग अभी दो दिन पहले हम गए तो दीदी का कहना मैं क्या चीज़ का रैली निकाल रहे हैं, तो दीदी को विस्तार से बैठ के बताए हम। तो दीदी कहती है दीदी आज तक तो हमने नहीं बोलने का हिम्मत किए थे, लेकिन हम आज बोलेंगे, सहेंगे नहीं कहेंगे।
क्या बात, हम्म, बहुत बढ़िया।
हाँ, वो रैली भी लगाई और बाद में बताती है कि मेरे साथ ऐसा हिंसा हो रही है। तो इस बातों को लेकर हम लोगों ने उसी रैली के दीदी के साथ में तय किया कि हम कल ही बैठकर अपने बदलाव मंच और ग्राम संगठन के साथ बैठकर आपका इंसाफ करने के लिए हम लोग तैयार होंगे।
हम्म
तो हम लोगों ने मुखिया जो कि हमारे
मतलब ये अभियान काम कर रहा है।
हम्म।
हाँ अभियान।
बहुत बढ़िया।
चलिए दीजिए।
अ, मेरा नाम रीना दास है और मैं वेस्ट सिंहभूम नामुंडी ब्लॉक से हूँ। शुरू से जब हम लोग एस में जुड़े तो उस समय हम लोग जब जेंडर से हम लोग जो लैंगिक असमानता उसके बारे में जब हम लोग को जानकारी मिला तो इस के ऊपर में जब हम लोग काम किए महिलाओं के साथ में तो उस समय कुछ ऐसा केस भी आ, आता था घरेलू हिंसा वाला जो हम लोग समझौता करके दोनों पक्ष को बुला के कर देते थे। मगर कुछ कुछ ऐसा केस भी निकल के आता था जिसमें हम लोगों को कानून का सहयोग लेना पड़ रहा था। तो उसमें जो डी एल एस ए हैं वहाँ से जो पी एल बी हैं वो हम लोगों को कानूनी सपोर्ट दिलवा रहे थे, जहाँ में कुछ कुछ महिलाएं जो हैं हम लोग जिनको कोर्ट तक भी लेके गए हैं और उनको न्याय मिला है और आज उनका स्थिति जो है वो बहुत अच्छा है पहले से। तो वो समय जब हम लोग काम कर रहे थे तो फील्ड में घूम घूम के कर रहे थे, तो उसमें कहीं ना कहीं कुछ ऐसा संस्थान भी है जो छूटे थे या फिर उन लोगों को लग रहा था कि नहीं ये सब सिर्फ संगठन के माध्यम से हल्का फुल्का काम हो रहा है। मगर जब अभी हम लोगों ने हमारा जो जी एल सी अभी जो हम लोग जेंडर सेंटर जो हम लोगों का खुला है, ये एक जगह हम लोगों को मिल गया है, एक प्लेस हम लोगों के लिए बन गया है और इसके माध्यम से अधिक से अधिक जो लोग हैं, ग्रामीण जो हैं और जो सरकारी संस्थाएं हैं, अभी उन लोगों को भी ये जानकारी हो गया है कि नहीं, जेएसएलपीएस के माध्यम से जो भी महिलाएं न्याय सलाह केंद्र में बैठ रही हैं तो यहाँ पे महिलाओं के लिए, महिलाओं के प्रति जो उनके उनके साथ जो हिंसा हो रहा है उन पे हम लोग किस तरह से काम कर रहे हैं। तो वहाँ पे भी क्या है, कुछ कुछ ऐसा केस भी आ रहा है जहाँ पे महिलाएं खुद निकल कर आ रही हैं। पहले हम लोगों को घूमना पड़ता था, महिलाओं को जागरूक करना पड़ता था कि नहीं आप बताइए, तो उस समय बहुत हैं जो छुपा के रखती थी, मगर अब कैंपेन के माध्यम से महिलाएं जो हैं खुद निकल कर आ रही हैं हमारे पास और वहाँ पे वे अपनी समस्याओं को बोल रही हैं।
बहुत बढ़िया।
तो इसमें अब एक चीज़ निकल के आ रहा है कि जो वो सह रही थी अब सह नहीं रही हैं और कहीं ना कहीं अब उनको भी जो उनका अधिकार है महिलाओं के साथ में जो हिंसा हो रहा है वो समझ अब उनमें भी बना है।
नेक्स्ट। बहुत बढ़िया।
सभी को जोहार।
जोहार।
आ, मेरा नाम है तुलसी नायक और मैं वेस्ट बंगाल नोआमुंडी ब्लॉक से बिलोंग करती हूँ। मैंने पिछले 25 नवंबर से अब तक का जो ये अभियान चल रहा है 23 दिसंबर तक, तो मैंने अभी जस्ट तेरह दिसंबर को एक ग्राम संगठन में मैं जागरूकता रैली की थी लिंग आधारित भेदभाव को लेके। तो वहाँ पे हम लोगों ने जैसे रैली निकाले और रैली से पहले एक बैठक की और बैठक में सारा चीज़ जानकारी दी है कि हिंसा क्या है, हिंसा के कितने प्रकार के होते हैं और हिंसा क्या-क्या हो रहा है। तो उसमें हम लोगों ने विस्तार पूर्वक जानकारी दी है और जानकारी देने के बाद में हम लोग टोला मोहल्ला हम लोग जागरूक रैली किए और रैली में हम लोग जैसे सहेंगे नहीं कहेंगे, महिला अत्याचार बंद करो, तो इस तरह का जैसे हम लोग नारे लगाते गए।
महिलाएं अत्याचार करती हैं खूब।
जी जी जी।
महिला अत्याचार बंद करो, महिलाएं अत्याचार करती हैं, महिलाओं पर बंद करो,
नहीं नहीं, महिला अत्याचार जो होने वाले अत्याचार को बंद करने के नहीं नहीं, जिनके द्वारा हो रहा है तो उसके बारे में हम लोगों ने फिर बताएं।
होने वाले को भी बंद कर देना है। चलिए,
आ, तो उसमें जागरूकता रैली से हमें ये एक चीज़ निकल के आया कि जब शाम को दीदियाँ घर गई अपनी, तो उसकी बगल में एक दीदी जिसका तेरह साल से कोर्ट में हाँ सिविल कोर्ट में केस चल रहा था, तो वहाँ पे क्या हुआ कि वो दीदी को कोर्ट से भी न्याय नहीं मिल रहा था और वो केस लड़ते लड़ते एकदम थक गई थी।
मामला चल रहा था। हाँ,
तो उसको लग रहा था कि अब हमको कहीं से न्याय नहीं मिलेगा, लेकिन वो दीदी बोली कि नहीं, आज ही हम लोगों ने ग्राम संगठन में एक रैली निकाला था, उसमें जेंडर जस्टिस सेंटर जो न्याय सलाह केंद्र खुला है, तो उसके माध्यम से शायद आपको कुछ मदद मिले। तो वो दीदी तेरह तारीख को रैली हुआ, फिर चौदह तारीख को वो हम लोग का जो न्याय सलाह केंद्र नोआमुंडी है तो वहाँ पे आई और अपनी सारे बातों को रखी। फिर हमने क्या किया, उनको न्याय दिलाने के लिए हमने फिर जो डीएलसी डालसा जो है
डीएलएस है हाँ।
यस हाँ।
उनके जो वहाँ के जो पीएलवी हैं हम लोग के, उनको सारी बातें हम बताएँ। फिर वो पीएलवी जो है फिर हम लोग का न्याय सलाह केंद्र में पंद्रह तारीख को आए और आने के बाद में वो पीड़िता दीदी को भी हम लोगों ने बुलाया और उसका जितना भी अब तक का जितना भी कोर्ट से रिलेटेड जितना भी एफआईआर कॉपी से लेके उनका शादी उनका शादी का कार्ड, शादी का फ़ोटो सारा हम लोगों ने डॉक्यूमेंट्स पीएलवी को दिए और उनका जो डालसा से जो भी हम लोग मुआवजा दिलाने की बात उनसे जो पीएलवी से जाने और उसका जो भी प्रोसेस है तो वो चीज़ अब वो दीदी को हाँ न्याय मिलेगा तो उसके लिए वो।
बढ़िया, बहुत बढ़िया। नेक्स्ट।
सभी को मेरा जोहार।
ईर्ष्या नहीं करी, थोड़ा ताली बजा दीजिए, कोई हर्ज नहीं है।
सभी को मेरा जोहार। मेरा नाम है आरती कुमारी, हम हजारीबाग ज़िले से हैं, क्लस्टर हमारा विष्णुगढ़ है। अभी फ़िलहाल में हम जैसे कि रैली हर भीओ में निकालें अपना पंचायत में, तो चरनखिया भीओ से एक दीदी जो थी वो मतलब जी तो उनके साथ मतलब बहुत साल से मतलब कि लगभग उनका शादी 2014 में हुआ था।
थोड़ा शॉर्ट करके बोलिए, बहुत लोग हैं ना, हमको टाइम भी कम है।
तो उनका जो है हस्बैंड मारपीट करके और उनकी सास ननद घर से बाहर निकाल दी थी। कहीं ना कहीं महिलाएँ भी होती हैं कि प्रताड़ित करती है महिलाओं को, तो निकाल दी हैं घर से और चार बच्चे उनके हैं।
बिल्कुल।
तीन बेटियाँ होने के कारण उनको मान सम्मान नहीं मिल रहा था और जब लास्ट में बेटा हुआ फिर भी एक्सेप्ट नहीं हुआ। तो दीदी मतलब कि बदलाव मंच के बैठक में आई और बताई सब कुछ, तो हम लोग सब पूरा ग्रामीण मिल के उनके परिवार वालों को समझाने गए, लेकिन फिर भी मतलब कुछ नहीं निकला। तो मुखिया सबके साथ बैठक रखे, लेकिन फिर भी कोई निष्कर्ष नहीं निकला। तब जाके हम लोग थाना में आवेदन दिए। उसके बाद से सर जो हम लोग के तो बोले कि एक डालसा में भी आवेदन दे दो, कुछ कार्रवाई नहीं हो रहा है तो। तो हम लोग डालसा में भी आवेदन दिए और एक पेपर डीसी मैम को भी दिए ताकि उनका कार्रवाई हो। का चार बच्चों को लेके वो घर से भी अपना मायके में रह रही है। तो वो दीदी मतलब कि जागरूक हुई तभी खुद आके बोली, नहीं इतना साल से वो चुपचाप सह रही थी, इसीलिए अभी उनका कार्य चल रहा है।
चुप थी। चलिए बढ़िया बढ़िया,
सभी को जोहार।
जोहार,
मेरा नाम सोमी कुमारी है, हजारीबाग जिला, चौपारण प्रखंड। सर, हम केवल यहाँ पर ये दो ही बात रखना चाहेंगे कि एक औरत का जब हिंस, एक औरत के ऊपर जब हिंसा होता है तो केवल एक औरत पर नहीं होता है, उसका बच्चा पर भी होता है।
बिल्कुल
इसका एक मेरा एक केस भी है। एक माँ कहीं चली गई तो उसका गुस्सा उसके पिता बच्चे पर उतारती थी और पूरा घर का जिम्मा और पूरा घर का भार उस चौदह साल की बच्ची के ऊपर था और पिता कहीं से भी आते थे और उनको मारपीट करते थे।
बच्चे
तो ये चीज़ जब हम प्रशिक्षण दे रहे थे, जाग दीदी लोग को जागरूक कर रहे थे, उस समय हम बदलाव दीदी का मंच में हम लोग को बात पता चला, बदलाव दीदी आके बात बोली कि इनके साथ ऐसा ऐसा होता है। तो फिर वहाँ पर हम लोग आम सभा रखें, दीदी लोग भी बैठी, मुखिया लोग भी बैठे और फिर उनके पिता को भी बुलाया गया, उनको समझाया गया। अभी वो बच्ची का स्कूल भी छूट गया था कि नहीं माँ भाग गई तो हो सकता है बच्ची भी भाग जाएगी, लेकिन ये समस्या हम लोग का गाँव में अपना बैठक में ही, महिला लोग का बैठक में ही ये समाधान हो गया।
बहुत बढ़िया
बहुत बढ़िया।
धन्यवाद।
बहुत बढ़िया। और कोई है?
सबों को जोहार। मेरा नाम संगीता देवी है, मैं जरिया गांव से और तोरपा प्रखंड की हूँ। मेरे साथ एक डायन कुप्रथा पीड़ित दीदी मिली। जब हम लोग जब काम करना शुरू किए थे बीआरपी के पद पर, तो दीवार लेखन करवा रहे थे कि महिलाओं को डायन कहना अपराध है, कहने वाले और उस्काने वाले दोनों कानून के हकदार हैं। इस तरह से जब जागरूकता कर रहे थे तो एक दीदी के साथ, एक दीदी को आठ साल से ससुराल से डायन कह के प्रताड़ित करके और ग्राम सभा में पैसा भरवाने के की बात कही गई, तो दीदी पैसा भरने की मतलब नहीं सके पैसा भरने, तो फिर मायके में आकर रहने लगी। तो दीदी को लगा कि हम लोग जब उस तरह से जागरूकता कर रहे थे, दीदियों के साथ दीवार लेखन का काम कर रहे थे और नारा लगा रहे थे, तो दीदी बोले कि दीदी मेरे साथ इस तरह से हुआ है, अकेले अपना घर बुला के। उसके बाद में इस बात को हम लोग बदलाव मंच बैठक में बात किए कि दीदी को किस तरह से न्याय मिलना चाहिए। फिर वहाँ बदलाव मंच का बैठक में बात करने के बाद ग्राम सभा में भी बात इस चीज़ की चर्चा की है कि जब आठ साल से दीदी हैं तो इनको इंसाफ मिलना चाहिए। फिर हम लोग ये निर्णय लिए कि दीदी का ससुराल पक्ष वाले से बात करना है और वहाँ पर बात करने के बाद दीदी को न्याय मिलता है कि नहीं हम लोग वो देखेंगे, उसके बाद कानूनी कार्रवाई में उतरेंगे। फिर वहाँ का ग्राम सभा से जब बात किए हम लोग मिल के, तो उसके बाद दीदी को वो लोग रखने के लिए सहमत हो गए। हम लोग बोले कि कानूनी कार्रवाई आगे नहीं बढ़ेंगे, हम लोग दीदी को रखते हैं, हम लोग स्वयं से दीदी को लाने के लिए जाएंगे।
वाह, बढ़िया
और इस तरह से ससुराल पक्ष जो थे आठ साल से छोड़ दिए थे, वो स्वयं जाके दीदी को वहाँ से लेके आए इस चीज़ के लिए। तब फिर अभी दीदी को न्याय मिला और दीदी अपने ससुराल में अच्छे से रह रही हैं।
बढ़िया। अब थोड़ा शॉर्ट करेंगे हम, यहाँ रोक देंगे, अगर बहुत ज़रूरी नहीं है तो यहाँ रोक देंगे, कुछ और डिस्कशन करेंगे।
यहाँ पे उपस्थित सभी को मेरा झारखंडी जोहार। मेरा नाम अर्चना देवी और मैं पलामू जिला से चैनपुर प्रखंड से हूँ। सर, हम आपसे कुछ सलाह लेना चाहते हैं। जैसे कि हम जिस एरिया में कार्य करते हैं उस एरिया में नशा बहुत ज़्यादा होता है और जब भी हम एसएचजी मीटिंग हो या वीओ का मीटिंग हो तो दीदी लोग का सवाल यही आता है कि दीदी हम शराब को कैसे बंद करें। इसी के वजह से बहुत सारा घरेलू हिंसा होता है और दीदी लोग के साथ मारपीट होता है।
और कोई है बहुत ज़रूरी जिसको लगा, पीछे दे दीजिए, पीछे पीछे मांग रही है।
सबों को जोहार। मैं खूंटी जिला से, मेरा नाम कमला देवी, तोरपा ब्लॉक से हूँ। सर, अभी हम लोग जो कैंपेन चला रहे हैं या पहले से भी जैसे एल के में जुड़ने के माध्यम से हम लोग बहुत कुछ जागरूक किए हैं सर, महिला हिंसा को लेके। लेकिन अभी भी कोई ऐसी दीदी हैं जो अपना घर टूट जाएगा के डर से अपने ऊपर जो अत्याचार हो रही है उसको मुँह खोल नहीं रही है सर, बताना नहीं चाहती है सर।
हम्म।
तो मैं इसमें पूछना चाहूँगी कि किस तरह हम लोग उनको मोटिवेट करें कि वो हम लोग से खुल से खुल के बात करें और सही से हम लोग उनको न्याय दिला पाए सर।
बहुत बढ़िया। नेक्स्ट और कोई है?
मैं लोहरदगा डिस्ट्रिक्ट कुड़ू ब्लॉक से हूँ। मेरा नाम मीना कुमारी है। आ, आ, हम लोग जब बी में प्रशिक्षण देने जाते हैं तो फिर वहाँ जब बातें रखते हैं दीदियाँ लोग से तो खास करके ये हम लोग प्रशिक्षण देते हैं कि जैसे में कि आप अपनी बेटियाँ हैं या कोई भी बच्चे हैं तो शिक्षा इस तरह से दीजिए जो शिक्षा सिर्फ़ बुक में ही नहीं सिर्फ़ उसको अपनाने की ज़रूरत है। और आ, कोई भी बेटी हो सिर्फ़ उसको घरेलू काम काज में ही नहीं उसको खेलने के लिए भी आ, मौका दें और अपनी बेटियों को इस तरह से शिक्षा दें इस तरह से आत्मनिर्भर बनाएँ जो आगे चल कर के इस हिंसा का सामना भी ना करना पड़े। और दीदियाँ लोग को ये भी बताते हैं कि जिस तरह से आप घर में अपनी पेरेंट्स की तरह से रहते हैं तो रहते हैं, लेकिन अपनी बेटी से खास करके टीम के दौरान अपनी बेटी से एक सहेली की तरह रह रहिए। और फिर जब हम लोग प्रशिक्षण देते हैं तो उसमें अपनी पहचान क्या है उसके बारे में हमारे समाज में ये पहचान है कि आ, समाज में ये पहचाना जाता है कि पति का नाम से या मैं के हाँ उनकी माँ है उनकी बेटी है उनकी बहन है उनकी नात नतनी है।
उनकी पत्नी है, उनकी माँ है, उनकी चाची है। नाम ही गायब हो जाता है।
नाम गायब हो जाता है।
हाँ तो वो उनकी नाम अपनी पहचान नहीं होता है। इसलिए जब भी अपनी बेटी को शादी भी कर देते हैं तो बहुत सारा दहेज वगैरह दे देते हैं। तो उस दहेज कोई फ़ायदा नहीं होता है उसको सिर्फ़ घर घर में समेट करके रह जाते हैं। तो उसको <laughs> उससे हम दहेज नहीं हम नहीं लिए थे मतलब हम दिए नहीं थे।
आपको मिला था कि नहीं मिला था? दिए नहीं थे।
तो दहेज दे ये दहेज देते हैं उससे अच्छा है कि एक डिसमिल दो डिसमिल ज़मीन क्यों ना दे दे उसको ताकि वो अपना घर कभी अगर कुछ वहाँ वैसा हो तो वो घर वहाँ बना करके अपना रह सके ऐसा प्रशिक्षण देते हैं। और ख़ास करके किशोरियों को ये बता बताते हैं कि आप आत्मनिर्भर हो जाए और आत्मनिर्भर होने से आपका आपके ऊपर जो हिंसा होती है कहीं ना कहीं कम होगी।
हम्म। बहुत अनिवार्य अगर किसी को नहीं बताना हो तो हम वापस लेते हैं, इधर अपना वो करते हैं। बहुत ज़रूरी नहीं हो तो क्या है? ज़रूरी है, ले लीजिए ले लीजिए।
अब हम समय का तो कुछ नहीं कर सकते हैं। जी।
मैं वेस्ट सिंहभूम नौमुंडी से। आ, सर जब मैंने शुरुआत में जैसलपीएस ज्वाइन किया था और जैसे कि हम लोगों को कुछ बीओ बांट दिया जाता है तो शुरुआत में मुझे जो तीन बीओ मिला था वो काफ़ी सरल था, लेकिन बट 2021 में कुछ नक्सल एरिया वाला बीओज मिला जहाँ जाना काफ़ी मुश्किल था, क्योंकि जब मैं वहाँ फर्स्ट बार गई थी तो वहाँ के सारे लोग जो आ गए थे गांव के लोग, और वो पूछने लगे कि आप लोग यहाँ क्या करने आए हैं। और उन लोगों ने सबसे पहले मुझे एक चीज़ ये कहा कि यहाँ पे सरकार की बात आप मत कीजिएगा, ये बात उन लोगों ने कहा था। तो खैर मैंने उसे उस सामान्य रूप में लिया। फिर धीरे धीरे हम लोगों ने वहाँ पे एसएजी बनाना चालू किया, क्योंकि वो लोग एसएजी भी बनने नहीं देना चाह रहे थे और वो चाह रहे थे कि यहाँ कोई भी गवर्नमेंट का कोई भी आदमी यहाँ पे प्रवेश ना करे। लेकिन हम लोगों ने महिलाओं को अपने ओर किया और धीरे धीरे थोड़ा समय लगा इस पर, लेकिन धीरे धीरे हम लोग वहाँ पे गए गए और समूह भी बनाए। और सबसे ज़्यादा हमको ये चीज़ देखने को मिला कि ये जो 25 नवंबर से जो ये जेंडर कैंपेन शुरू हुआ सर, जो महिलाएं कल तक डर के जी रही थी, कुछ महिलाएं ऐसी तीन चार महिलाएं जो आई उस जगह से और अपनी बातों को जो अपने सरलतापूर्वक उन्होंने रखना चालू किया सर।
वाह, इससे बढ़िया अचीवमेंट क्या होगा? वो बोलना शुरू कर दे फिर बात बनने लगेगी।
बहुत बढ़िया। सही।
हाँ, एक मिनट में अपनी बात कर दीजिए, सिर्फ एक मिनट में, ओनली वन मिनट।
सर मेरा नाम मेरा नाम रानी कुमारी है, बोकारो डिस्ट्रिक्ट गोमिया ब्लॉक से। हिंसा तो होता है।
फिर प्रोग्राम करेंगे तो बुलाएंगे तो उसमें बोलने का मौका मिलेगा। अभी कंक्लूड करने जी, जल्दी बोलिए।
अच्छा, हिंसा तो होता है, प्रायः देखा जाता है कि गांव स्तर पे बहुत हर दूसरे घर में हिंसा होता है, हर घर में घरेलू हिंसा का बस कुछ प्रकार जो अलग अलग होते हैं। पर ये अभियान ज़रूरी क्यों है, हम इस पे बोलना चाहते हैं कि प्रत्येक वर्ष ये नई चेतना का अभियान ज़रूरी क्यों है। अपना अनुभव मैं बता रही हूँ सर, हम लोग देखते हैं आ,
बाबू प्लीज़, हमारे पास टाइम नहीं है, अनुभव हम आपका फिर कभी सुन लेंगे। दे दीजिए लास्ट मिनट, लास्ट मिनट <laughs> दे दीजिए, पीछे दे दीजिए, पीछे दे दीजिए, सबसे पीछे।
सर बस एक लाइन में ही बताते हैं।
वो ये नहीं कहे कि हम पीछे छूट गए। हाँ जल्दी।
सबको जोहार।
जोहार।
मेरा नाम रिंकी देवी है, मैं गुमला जिला चैनपुर ब्लॉक से हूँ। ये जो हम लोग जेंडर के तहत ये जो अभियान चला रहे हैं और काम कर रहे हैं, तो हम लोग के लिए कभी-कभी ये बहुत चुनौती भरा भी मतलब क्षण आता है। तो इसके लिए हम लोग को सबसे पहला तो समझदारी, दूसरा हिम्मत, तीसरा तीसरा है अपनापन। अगर ये हम लोग के पास नहीं रहेगा तो हम लोग ना महिला को इंसाफ दिला पाएंगे, ना इस कदम में आगे बढ़ पाएंगे।
बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया, बहुत बढ़िया। हाँ, ये कुछ सवाल आए हैं, उसमें आपसे मैं शुरू करता हूँ किंडू जी। एक सवाल ये है कि नशा को कैसे रोकें? नशा को रोकने अगर आप जाएंगे तो बहुत तरह के झंझट झेलने पड़ेंगे। दरोगा जी भी आ जाएंगे, उत्पाद विभाग वाले भी आ जाएंगे, सरकार वाले भी आ जाएंगे और मोहल्ले के लोग और मर्द जो है वो तो आ ही जाएंगे। इसको कैसे मिनिमाइज करें? पीने ही नहीं जाएंगे तो भाई करना है तुम अपना बेचते रहो, ठीक है ना?
हम्म, हम्म, बिल्कुल।
आप बताइए।
<clears throat> नशापान एक सामाजिक कुरीति है और अगर इसका इतिहास पे जाए तो शायद ये सदियों से होती आ रही है।
थोड़ा हम्म,
लेकिन हमको लगता है कि शायद इसके लिए सबसे आ, स, सबसे सटीक उपाय तो शायद सामाजिक प्रतिबंधन ही होगा, क्योंकि ये समाज की ही कुरीति है और इसको ख़त्म करने के लिए, इसको इस पे काबू पाने के लिए शायद समाज को ही एकत्रित होना बहुत ज़रूरी है।
बिल्कुल।
तो हमको लगता है कि
ललिता जी, घर टूट जाएगा इस डर से हिंसा बर्दाश्त करती हैं, कैसे इसको उनका हिंसा भी नहीं हो और घर भी नहीं टूटे?
जैसे कि बहुत दीदी होती है जो हिंसा को लेके बोलती है कि हम लोग का घर ना टूटे, लेकिन कहीं ना कहीं जो दीदियों से हम लोग को जानकारी मिला कि कहीं ना कहीं इससे बच्चे भी प्रभावित होते हैं। अगर घर टूट जाता है तो उनका बच्चा का जो भविष्य है वो ख़राब हो जाता है। तो हमारा जो संगठन है, सबसे पहले तो हमको उनको पहले उनको परामर्श भी देना है और उनको समझाना भी है कि इस तरह से क्या-क्या हम लोग को आगे चल के समस्याओं का सामना करना पड़ेगा और हमारा जीवन कैसे इससे प्रभावित होगा। इसके बारे में तो पहले दीदी खुद से अपना परिवार को समझाए। अगर उससे भी संभव नहीं है तो एक संगठन है जो हम लोग का बहुत मजबूत संगठन है, जो जहाँ कहाँ सौ सौ से लेकर हज़ार तक है, तो सभी कोई अगर मिलकर अगर एक बार उनके साथ मिलकर बैठेंगे तो हो सकता है हम लोग उनका जो समस्या है उसको दूर कर पाएंगे।
पूर्णिमा जी, एक बहुत इम्पोर्टेंट सवाल है, वो है कि नक्सल इलाकों में उन्होंने अपने पहल पर काम की है, वो भी एक इलाका है जहाँ की वो कहते हैं कि हम आपके लिए काम कर रहे हैं, उनके लिए काम नहीं होने दे रहे हैं, तो वहाँ कैसे मूव करें?
हम लोगों का जो अ, हम लोग एक चीज़ है कि महिलाओं को जो हम लोग जोड़ रहे हैं ना, तो हम लोग महिला शक्ति को एक देख पा रहे हैं कि कैसे उन लोग सामने आ रहे हैं, जैसा यहीं से उत्तर भी मिला कि हाँ।
हम्म, बस हम्म, उत्तर मिला। मीनाक्षी जी, इसी सवाल पर समय नहीं है हमारे पास।
यस। सर एक्चुअली नक्सल वाले अ, जो अ, कह रही हैं कि उसमें अभी तक सखी मंडल की भूमिका जो अभी अ, आया भी दीदी लोग के माध्यम से कि खुद हम आगे आए, महिलाएं ही उसको तोड़ सकती हैं उस बैरियर को। और
महिलाएं आगे आए और आप ही के बीच से तमाम सवालों के जवाब मिले हैं।
जवाब, बिल्कुल।
मेरे पास जवाब है लेकिन मैं जवाब नहीं दूंगा, इसलिए कि लड़ाई आपकी है, आपको अपने लड़ाई के लिए अपने सवालों के जवाब ढूंढने पड़ेंगे।
बिल्कुल।
आप सब लोग बहुत बढ़िया काम कर रही हैं, सबको बढ़िया से जोहार, बहुत बहुत आभार, बहुत बहुत धन्यवाद और बहुत बहुत शुभकामना कि आप लोग बहुत बढ़िया काम कर रही हैं, इससे समाज बदलेगा। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद आप सबको भी, नमस्कार, जोहार फिर से।
नमस्कार, जोहार।